इस दुनिया में आज लाखों दुकानें हैं, लेकिन किसी भी दुकान की सेल Walmart जितनी नहीं है, जिसके कई कारण हैं, जो आज हम आपको इस video में एक्सप्लेन करेंगे। लेकिन उससे पहले कुछ बेसिक इन्फॉर्मेशन। Walmart की स्थापना 2 जुलाई उन्नीस सौ बासठ को sam walton ने रोजर्स अरकसास अमेरिका में की थी। 1990 में Walmart अमेरिका की सबसे बड़ी रिटेल कंपनी बन गई थी, जिसकी सेल सबसे अधिक थी। वहीं 1999 में Walmart दुनिया की सबसे बड़ी रिटेल कंपनी बन गई थी। आज Walmart में 23 लाख से भी ज़्यादा एम्प्लॉय काम करते हैं, जिसमें से अमेरिका में ही 15 लाख एम्प्लॉय से अधिक लोग Walmart में काम करते हैं। Walmart की सेल वर्ल्ड वाइड साल 2019 में 510 बिलियन यूएस डॉलर से भी अधिक थी, जिसमें से एक सौ उनतीस मिलियन यूएस डॉलर से भी अधिक का प्रॉफिट हुआ था। साल 2020 में Walmart का total revenue world wide 524 billion US dollar से भी अधिक था, जिसमें से एक सौ उनतीस मिलियन यूएस डॉलर से भी अधिक का प्रॉफिट हुआ था। आज दुनिया भर में Walmart के 11,500 से भी अधिक स्टोर हैं, जो 26 देशों में 55 अलग अलग नामों से जाने जाते हैं, जिसमें से अर्जेंटीना में 92 स्टोर्स हैं, चिली में Walmart चिली के नाम से तीन सौ चौंसठ, सेंट्रल अमेरिका में 836, मैक्सिको में 3407, कनाडा में 408, यूनाइटेड किंगडम में Walmart की एट्सा नाम से 631 स्टोर हैं, अफ्रीका में 442, चाइना में 438, जापान में सीयू के नाम से तीन सौ इकतीस, वहीं भारत में Walmart बेस्ट प्राइस के नाम से 28 से भी अधिक स्टोर हैं। अमेरिका की 90% आबादी के पास 10 मील से भी कम दूरी पर एक Walmart स्टोर होता है। 2016 में Walmart ने जेड डॉट कॉम को 3.3 बिलियन यूएस डॉलर में खरीद लिया था, जिससे वह ई कॉमर्स इंडस्ट्री में भी आ गया है। अगर हम बात करें Walmart के Business मॉडल की, तो Walmart का Business मॉडल भी किसी साधारण दुकान की ही तरह है, जिसमें वह चीज़ों को खरीद कर उस कस्टमर को बेच देते हैं, जिससे उससे कंपनी को प्रॉफिट होता है। लेकिन फिर भी Walmart इस ग्रह की सबसे बड़ी रिटेल कंपनी है, जिसका कारण है कि sam walton चाहते थे कि लोगों की बचत करने में मदद कर सकें, वह अपनी ज़िंदगी अच्छी कर सकें, इसलिए उन्होंने कम मुनाफे में ज़्यादा बिक्री करने का फैसला लिया, जिससे उनकी बिक्री काफ़ी बढ़ी और उन्हें मुनाफा भी अधिक होने लगा। इसी आइडिया की वजह से Walmart ने खर्चों को कम करने एवं चीज़ों को सस्ते दामों पर खरीदने के तरीके सोचे, जिससे उससे अधिक सस्ते में कोई भी सामान नहीं बेच सकता है। आज के समय में Walmart की शेयर प्राइस 142 यूएस डॉलर से भी अधिक है। Walmart की शुरुआत करने से पहले sam walton ने बेन फ्रैंकलिन की एक शाखा का संचालन किया था, जिससे उन्हें काफ़ी अनुभव भी प्राप्त हुआ। उसके बाद ही उन्होंने Walmart की नींव रखी। sam walton को 17 मार्च उन्नीस सौ बानवे में अमेरिका का सबसे बड़ा सम्मान प्रेसिडेंटल मेडल ऑफ फ्रीडम दिया गया। इस सम्मान को प्राप्त करने के कुछ समय बाद ही 5 अप्रैल उन्नीस सौ बानवे को चौहत्तर वर्ष की उम्र में उनकी मृत्यु हो गई।
sam Walton अपनी मृत्यु के समय दुनिया के सबसे अमीर इंसान थे। उस समय उनकी net worth 8.6 billion US dollar से भी अधिक थी। sam walton की मृत्यु के बाद उनकी संपत्ति वॉल्टन परिवार में बट गई, जिसका मूल्य आज के समय में 190 बिलियन यूएस डॉलर से भी अधिक है। आज वॉल्टन परिवार दुनिया की सबसे अमीर परिवारों में से एक है, जिसके पास कंपनी का इक्यावन परसेंट शेयर है। Walmart का एक खुद का संग्रहालय भी है, जिसका नाम वॉल्टन फाइव टेन है, जिसे sam walton ने सबसे पहले शुरू किया था, जिसमें आज भी फर्श एवं छत वैसा का वैसा ही है एवं उसमें प्रवेश निःशुल्क है। Walmart की खुद की बिजली उत्पादन कंपनी भी है, जिसके कारण Walmart को हर साल पंद्रह मिलियन यूएस डॉलर तक की बचत होती है एवं जिससे वह अपने ग्राहकों को फ़ायदा पहुँचाने में करता है। अमेरिका में चौदह परसेंट से भी अधिक खाने का सामान सिर्फ Walmart से खरीदा जाता है। Walmart Walmart अपने कर्मचारियों के साथ अच्छा व्यवहार करता है, जिससे वह हमेशा खुश एवं उत्साहित रहे। जो आप इस बात से समझ सकते हैं कि Walmart ने साल 2009 में अपने कर्मचारियों को एक बिलियन यूएस डॉलर से का नगद बोनस दिया था, जबकि उस समय पूरी दुनिया रिसेशन में थी। एवं 2005 में चक्रवाती तूफान कटरीना के कारण Walmart ने राहत कार्यों का शुरू किया था, जिसमें Walmart ने 20 मिलियन यूएस डॉलर एवं एक लाख लोगों के लिए भोजन का प्रबंध किया था, जो कि उन्होंने अमेरिकी आपातकालीन प्रबंधन agency F E M A Federal Emergency Management Agency से ही पहले किया था। Walmart ने कोविड नाइन्टीन महामारी के दौरान भी 35 मिलियन यूएस डॉलर से भी अधिक का दान दिया है। एक Walmart स्टोर औसतन एक लाख सात हज़ार वर्ग फुट एरिया में बना होता है, जिसमें 225 से भी अधिक कर्मचारी कार्य करते हैं एवं जिसमें आपको खरीदारी के लिए एक लाख बीस हज़ार से भी अधिक वस्तुएं प्राप्त हो जाएंगी। धन्यवाद। अगर video पसंद आए तो लाइक कीजिए, अगर पसंद नहीं आए तो कमेंट कीजिए।